So what is up guys, welcome back to the channel and the world of unpredictability that is pubg mobile esport. So guys, आज की वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं आपका PMGC 2021 के बारे में, जो है हमारा pubg mobile global championship season 1 2021। And mostly लोगों को ये भी पता होगा pubg mobile esport का बिगेस्ट प्राइस पूल इवेंट है 6 मिलियन यूएस डॉलर का। एंड काफी लोग ये भी जानते होंगे pubg mobile esport last moment decisions या चेंजेस लेने में कितना ज्यादा बिलीव करता है। सो गाइस, इस बार फिर से हमको छोटा सा क्राइटेरिया PMGC में क्वालिफिकेशन का चेंज होते हुए नजर आया है। एंड गाइस, अगर मैं बात करूं अभी अभी Championship होने वाली है काफी सारे रीजन में, like South Asian MENA championship होने वाली है। अगर सेम क्राइटेरिया अगर यहां पर अप्लाई कर दिया जाता है इन रीजन्स में, सो गाइस काफी फेयर क्राइटेरिया रहने वाला है टीम्स का क्वालिफिकेशन का PMGC का, काफी इंटरेस्टिंग है। सो गाइस, इसके बारे में बात करने वाले वीडियो में, तो वीडियो भी इंटरेस्टिंग ही बनने वाली है। सो गाइस, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, इस वीडियो पे एम टारगेट रखते हैं 2000 लाइक का। एंड गाइस 16 के सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो अगर चैनल का काम अच्छा लगता है, और लाइक करना ना भूले। सो गाइस, बढ़ते अपनी वीडियो की तरफ। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है PMGC में क्वालिफिकेशन का सबसे पहला रूल यहाँ पे अप्लाई किया गया था कि आपके जितने भी रीजन है, like Indonesia, Thailand, China region हो गया, साउथ एशिया रीजन हो गया, जितने भी आपके रिस्पेक्टिव रीजन में टूर्नामेंट्स होते हैं, लाइक pmpl होते हैं, पीएल होता है, आपका लीग्स होती है, तो आप वहां पे ओवरऑल पूरा साल अच्छा खेलो, जो आपके points बनेंगे, जो आपकी टॉप फर्स्ट की टीम रहेगी उसको डायरेक्ट इन्विटेशन मिलने वाला है PMGC के लिए। एंड काफी सारे रीजन है like Indonesia, Thailand, Malaysia, Vietnam, so आपके बोलेंगे आप साउथ एशिया रीजन से काफी टीम सिलेक्ट भी हो चुकी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली काफी टीम्स ऐसी भी है लाइक बेगेट्रॉन की टीम होगी, वैम्पायर की टीम होगी, जो सीजन 3 प्लस सीजन 4 या ओवरऑल परफॉर्मेंस से क्वालिफाई नहीं कर पाई थी। तो यहां पर pubg mobile esport ने एक और मौका दिया सारी टीम्स को। आप सभी को पता है रिस्पेक्टिव रीजन में Championship होते हैं, तो उनको कहा गया आप अब Championship में क्वालिफाई करो अपने रीजन के, एंड वहां की जो टॉप टीम्स रहने वाली है उसको PMGC में खेलने का यहां पर मौका मिलने वाला है। सो गाइस, आप सभी को पता है अभी ऑनगोइंग चली है हमारी साउथ ईस्ट एशिया Championship, जिसको आप sea championship भी बोलते हो। और आप सभी को पता है पहले इनके जो स्लॉट्स थे ऐसा बताया गया था लिक्विपीडिया में कि जो टॉप 3 टीम सिर्फ जाएगी PMGC के लिए, लेकिन गाइस यहां पर अभी जैसे ही हमारा sea championship चालू हुआ वहां पे स्लॉट्स बढ़ा के 4 slot को कर दिया गया है। लेकिन गाइस एक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज क्या है इसमें, पहली बात तो आपको पता होगा कि पहले आपका जो Championship होती थी वहां पर आपका super weekend and league play का कोई सिनारियो नहीं होता था। इस बार सुपर वीकेंड्स का सिनारियो स्पेशली एडप्ट करा गया है। अब वो बताया जाएगा कि वो एडप्ट क्यों करा गया है गाइस। तो जैसे कि आपको बताया मैंने 4 टीम्स आने वाली है। मोस्टली लोगों को क्या लग रहा था sea championship की जो फाइनल की ओवरऑल स्टैंडिंग बनेगी उसकी टॉप 4 टीम्स को यहां पर मौका मिलेगा PMGC में जाने के लिए, लेकिन गाइस ऐसा नहीं है। कहानी में ट्विस्ट है। कहानी में ट्विस्ट क्या है गाइस मैं आपको बता देता हूं। So guys here it is, जो आपकी 4 टीम्स तो जाने वाली है sea championship से, लेकिन एक जाएगी सुपर वीकेंड से जो आपकी फर्स्ट रहने वाली है, बाकी टॉप 3 जाने वाली है जो आपकी Championship की ओवरऑल स्टैंडिंग बनेगी, जो उसकी टॉप 3 टीम रहेगी। सो गाइस ये क्राइटेरिया मैं आपको यहाँ पे समझा देता हूँ कि सुपर वीकेंड से कैसे टीम जाने वाली है। जैसा मैंने आप सभी को बताया इस बार super weekend and league play का क्राइटेरिया स्पेशली एडप्ट करा गया है Championship के लिए। एंड गाइस ये सेम क्राइटेरिया जैसा अभी साउथ एशिया रीजन में हुआ था, आपकी टॉप 20 टीम्स खेली थी, 16 टीम्स आपकी क्वालिफाई होती सुपर वीकेंड में। आफ्टर drs gaming की टीम जहां पे चैंपियन बनी थी लीग स्टेज का, सेम सिनेरियो रहने वाला है गाइस, जैसे आपको दिख रहा होगा वीक वन में ट्वेंटी टीम्स खेलेगी, देन टीम सुपर वीकेंड के लिए क्वालिफाई होगी। सुपर वीकेंड होने वाले तीन वीक और तीन वीक में आपके यहाँ पे नौ सुपर वीकेंड्स होने वाले हैं एंड नौ में जो आपकी ओवरऑल रैंकिंग बनेगी बाद में, एंड जो ओवरऑल रैंकिंग में सुपर वीकेंड की टॉप रहेगा लीग स्टेजेस में, वहां पर उस टीम को डायरेक्ट यहां पर आपका इन्विटेशन मिल जाएगा आपका PMGC में खेलने के लिए। जी हाँ, अगर बात की जाए बाकी जो इनकी टॉप टीम्स होगी जो क्वालिफाई करेगी फाइनल्स के लिए, तो फाइनल से आपकी टॉप थ्री टीम्स जाने वाली है जो ओवरऑल स्टैंडिंग में रहेगी। लेकिन ये क्राइटेरिया मेरे को गाइस बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा है कि सुपर वीकेंड से आपका टॉप फर्स्ट जो टीम जा रही है, क्योंकि गाइस आप सभी को पता है लीग स्टेजेस में जो टीम अच्छा खेलेगी उसको क्या बेनिफिट है, उसको कुछ नहीं होता है। लेकिन इस बार अच्छा क्राइटेरिया क्या है, जो लीग स्टेज में अच्छा खेल रहा है उसको यहाँ पे PMGC के लिए डायरेक्ट इन्विटेशन मिल रहा है। एंड गाइस सेम चीज ये जो सी रीजन की हो रही है, ये आपका अगर MENA and South Asia championship या अदर Championship में अप्लाई हो जाती है तो बहुत ही अच्छी बात है, deserving team and fair आपका जो क्राइटेरिया ये रहने वाला है। तो क्या लग रहा है आपको यहां से बहुत सारी टीम्स के जो अभी एडवांटेज है वो बढ़ने वाले हैं, जो आपका न्यू फॉर्मेट हमको देखने को मिला है सुपर वीकेंड से जो टीम जाने वाली है। एंड गाइस आप सभी को मैं ना एक चीज बता देता हूं, आप सभी को याद होगा कि इंडोनेशिया से btr की टीम जो है यहाँ से क्वालिफाई नहीं कर पाई थी, लेकिन अगर आप सुपर वीकेंड जो हमारा वन खत्म हुआ था उसका ओवरऑल स्टैंडिंग देखेंगे तो गाइस btr की टीम भी दावेदारी दिखा रही है। आप देखेंगे अपनी स्क्रीन के सामने एक सौ पच्चीस पॉइंट है, इवोस की टीम के देखेंगे आप एक सौ इक्कीस पॉइंट है, इन्फिनिटी पहली क्वालिफाई है, एक्सिस, गीक, इन सभी टीम्स के पास मौका फिर से बढ़ जाता है। अगर ये सुपर वीकेंड में कांस्टेंट खेलते हैं, अच्छे पॉइंट्स ले लेते हैं, तो एक और चांस बनता है बेगेट्रॉन के पास, इवोस के पास, गीक के पास, इन्फिनिटी, बहुत सारी टीम्स के पास। गाइस अगर बात की जाए कल हमारी जो ओवरऑल स्टैंडिंग मिली थी वो शॉकिंग आ रही है, क्योंकि लीग प्ले था, आपकी टॉप सिक्सटीन टीम्स क्वालिफाई करने वाली थी और चैंपियन टीम्स यहां से इंडोनेशिया रीजन से sea championship के सुपर वीकेंड में क्वालिफाई नहीं कर पाई है गाइस। जेनेसिस डोगमा इंडोनेशिया की चैंपियन, द सेवियर आप देख रहे होंगे वियतनाम की चैंपियन। एंड गाइस अगर मैं बात कर दूं, आप ना पॉइंट्स देख लो, 43 पॉइंट है सेवनटीन्थ रैंक के और एटीन्थ रैंक के 41 पॉइंट है। तो गाइस कंपटीशन ही सी रीजन में इतना है कि टीम्स इतने एक दूसरे को कंपटीशन दे रही है, सारी चैंपियन टीम्स है गाइस। एंड तभी मैं बोलता हूँ सी रीजन में एक नेक्स्ट लेवल डोमिनेशन देखने को मिलता है। एंड सेम चीजें इस बार साउथ एशिया रीजन में भी देखने को मिली है। होप करते हैं आपका जो south asia mena championship होने वाली है इसमें भी सेम हमको चीजें देखने को मिले। क्या लग रहा है आपको इस बार जो इस बार क्राइटेरिया आया है आपका जो नया जो सुपर वीकेंड का प्लस जो लीग स्टेज के जो आपकी टॉप टीम जाने वाली है, कैसा लगा आपको क्राइटेरिया? एक बार कमेंट करके गाइस जरूर बताना। एंड अगर ये फॉलो हो जाता है तो मेरे हिसाब से तो काफी फेयर गेम प्ले। तो आज की वीडियो के लिए अच्छा ही, चैनल का काम अच्छा लगता है तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। Respect every region, respect every player, respect every team. Till then stay safe.